नमस्ते साथियों, चलिए आज फिर एक और रोचक विषय पर चर्चा करते हैं। आज का विषय है धनिये का पानी पीने के फायदों पर। साथियों, हमारे देश में धनिया का इस्तेमाल खूब किया जाता है, फिर चाहे धनिया के पत्तों की चटनी बनानी हो या सब्जी में ऊपर से डालकर उसका स्वाद बढ़ाना हो। मसाले के रूप में तो धनिये का भी खूब उपयोग किया जाता है। दरअसल धनिया को औषधीय गुणों से भी भरपूर माना जाता है। इसका सेवन कई बीमारियों से बचाने के साथ ही आपको सेहतमंद रखने में भी मददगार साबित हो सकता है। हरा धनिया या साबुत धनिया के जितना ही धनिया का पानी भी उपयोगी माना जाता है। खासकर थायराइड और वजन कम करने में तो यह रामबाण इलाज की तरह माना जाता है। आइए जान लेते हैं कि आखिर सुबह खाली धनिया का पानी पीने के क्या फायदे हो सकते हैं। फायदा नंबर एक, पाचन में सुधार करता है। धनिया का पानी पाचन से जुड़ी समस्याओं को दूर करने में मदद करता है। यह पाचन अग्नि को नियंत्रित करके पेट में acidity के स्तर को बढ़ने से रोकता है, जिससे पेट में दर्द, जलन, गैस आदि पाचन से जुड़ी समस्याओं को दूर करने में मदद मिलती है। फायदा नंबर दो, वजन घटाने में मदद करता है। धनिया का पानी वजन घटाने में भी मदद करता है। दरअसल धनिया के पानी में एक ऐसा तत्व पाया जाता है जो metabolism की प्रक्रिया को तेज करता है। इससे शरीर में जमा हुए फैट को जलाने में मदद मिलती है, जिससे आपका वजन तेजी से कम होने लगता है। फायदा नंबर तीन, thyroid की समस्या में फायदेमंद है धनिया का पानी। thyroid की कमी या फिर अधिकता, दोनों ही तरह की समस्याओं में धनिया का पानी फायदेमंद माना जाता है। दरअसल धनिया में कई तरह के खनिज और विटामिन्स भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जो thyroid हार्मोन को विनियमित करने में मदद करते हैं। फायदा नंबर चार, blood sugar कम करने में मददगार है धनिया का पानी। धनिया के पानी को blood sugar कम करने में प्रभावी माना जाता है। हालांकि जिनका blood sugar level पहले से ही कम हो, उन्हें इसके सेवन से बचना चाहिए, क्योंकि इससे उनके blood sugar का स्तर और कम होने का खतरा हो सकता है। फायदा नंबर पाँच, liver को साफ करने में मदद करता है।
धनिया का पानी। धनिया का पानी विषाक्त पदार्थों को शरीर से बाहर निकालकर शरीर को अंदर से साफ करने में मदद करता है। इसीलिए इसे detox water के तौर पर भी जाना जाता है। इसके अलावा यह liver को भी साफ करने में मदद करता है। फायदा नंबर छह, immunity होती है मजबूत। शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी immunity को मजबूत बनाने के लिए भी धनिया का पानी पिया जा सकता है। इस पानी के सेवन से शरीर को नुकसान पहुंचाने वाले free radical से छुटकारा मिल जाता है और व्यक्ति बार-बार बीमार नहीं पड़ता है। अब बताते हैं धनिया का पानी बनाने का तरीका। एक चम्मच धनिया के बीज को एक कप पानी में डालें और उसे रात भर के लिए छोड़ दें। अगले दिन सुबह पानी से बीज को निकाल दे और पानी को छान ले। फिर उस पानी का सुबह खाली पेट सेवन करें। इसके अलावा आप धनिया के पत्तों का पानी भी बना सकते हैं। इसके लिए धनिया के पत्तों को एक गिलास पानी में डालकर उसे रात भर के लिए छोड़ दें। अगली सुबह पानी से धनिया के पत्तों को छान लें और उस पानी में नींबू की कुछ बूंदें मिलाकर उसका सेवन करें। डिस्क्लेमर, यह सलाह केवल आपको सामान्य जानकारी प्रदान करने के लिए दी गई है। BRGKpedia इसकी सत्यता की पुष्टि नहीं करता है। आपको किसी भी घरेलू उपाय को अपनाने या आजमाने के लिए सबसे पहले अपने डॉक्टर या विशेषज्ञ से सलाह जरूर ले लेनी चाहिए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। नमस्ते।